सम्मान चरीर पर लगी चोट मनुष्य भुला सकता है परन्तु उसके सम्मान को लगी चोट उसे जीवन भर पीड़ा देती है और स्त्री के मान सम्मान पर लगी चोट उसे उस सीमा तक ले जाती है जहां उसे केवल प्रतिशोध दिखाए देता है यदि अपने शत्रों को जीतना है तो प्रेम से जीती अपने कर्मों से जीती है उन्हें अनुभव करवाईए कि उनसे भूल हुई है किसी के सम्मान को ऐसी चोट ना पहुँचाईए कि वो आपका नाश करने पर उतारा है स्मरन रखे किसी का अपमान करके आपके हृदय को कदाचि थोड़ा संतोश आजाए परन्तु उस अपमान से आप कई हृदयों को आघात पहुचाते हैं और अपने लिए एक शत्रू और बढ़ा लेते हैं हम सब शीगर ही सफलता चाते हैं फेर सारी संपत्ती और सुक चाते हैं और ऐसे में कई बार हम छोटे मार्गों का चैन कर लेते हैं वो मार्ग जिनमें परिश्रम नहीं होता जिनमें होता है तो केवल ज्छल, कुटिलता और भाग के का सहारा जैसे की जुआ कोई जुए के खेल में धन लगाता है, कोई दाव लगाता है और ये भूल जाता है कि जुआ ऐसा दलदल है कि जिसमें एक बार गिरे, तो सर्वनाश से पहले निकलना असंभव है यदि आप जीते, तो और जीतने की भूख बढ़ जाएगा और यदि आप कुछ फार बैठे, तो उसे पुना पाने के लिए आप फिर से खेलेंगे मनुष्य को ये आभास ही नहीं होता कि अपनी संपत्ती के साथ साथ वो अपनी मानवता, अपने संस्तार, अपना धर्म और अपना उत्तरदाइच तक सभी जुए की भेट चभा दिता है इसलिए कुछ पाना है, तो परिश्रम से पाँ यदि कुछ जुए में जीता, तो वो उतना शीग्र ही खोदोगे चुकि उसे परिश्रम से पाया नहीं गया है और उसकी रक्षा करने के लिए आपके मन में स्वभाविक प्रयास भी नहीं होंगे शमा बढ़न को चाहिए, छुटन को उत्पार शमा इस संसार में शांती का, सुख का मूल आधार है शमा आपके मन से प्रतिशोद और शत्रता जैसे भावो को समाप्त करती है परन्तु क्या हर स्थान पर शमा अवश्यक है, क्या प्रतेक का अबराद शमा करने की योग्य होता है नहीं कभी कभी उसे शमा करके, हम उस व्यक्ति को और बड़ा अपराद करने की प्रेड़ना देते और ऐसा ही अपराद है, स्त्री का मान भंग करना जिसमें शमा की कोई अवस्था नहीं यदि सी भूल से, काए के बच्छडे का अखेड कर ले तो उसे शमा किया जा सकता है परन्तु यदि वो नर्भक्षी हो जाए तो उसके केवल दोस्थल होते है या तो पिंजरा या फिर मृत्यों की गोद कुछ परस्थितियों में शमा के स्थान पर डंड देना आवश्चक होता है चुकि ये डंड का भै ही है जो लोगों को वो अपराद करने से रोपता है संसार में सबसे बड़ा क्या है अभिमान और बाहुबल या विश्वास और आज़्था निश्चित रूप से बाहुबल के महत्व को नकारा नहीं जा सकता मनश्य अपने बाहुबल से परवत को मैदान मना सकता है सागर सुखा सकता है और उस खल में नदिया बहा सकता है परंतु बाहुबल को सहारा होता है विश्वास का यदि मन में विश्वास ना हो तो बाहुबल किसी काम का नहीं वो कौन सा बल है कि मोर आकाश की ओरत आखते हैं वो विश्वास ही तो है जिसके कारण वर्षा होती है और दोनों की प्यास बुच्चती है परंतु जब भाग के बाहुबल का सामना धर्म के विश्वास से होता है तो बाहुबल हार जाता है और जीतता है विश्वास विजय होती है आस्था की यदि आप सत्य के मार्क पर चल रहे हैं और आप अपने इश्ट में आस्था रखते हैं तो किसी भी पापी का बल आपका कुछ नहीं विगाव सकता कभी सोचा है हमारा जीवन भी उस रेट की घड़ी की भाती है जो रेट नीचे गिर चुकी है वो हमारा अतीब जो अब भी उपर है वो हमारा आने वाला भविश्य है और वर्तमान ये संकुचित स्थल है जहां से धीरे धीरे करके रेट गिर रही है अर्थाद हमारे पास जीने के लिए यही एक शन है उसका उप्योग कैसे करना है ये हमपर निर्भर करता है जो बीत गया उसका दुख मनाना है या जो भविश्य में होने वाला है उसकी प्रतीक्षा में क्रोध करना है सब कुछ करने के लिए यही एक शन है प्रसन रहना है तो उसके लिए भी यही एक पल है प्रतीक्षा करते रहोगे तो ये पल भी भूत काल में बदल जाएगा इसलिए आनंद के लिए परुकार के लिए प्रतीक्षा ना कीजिए आपके पास जो पल उनका भरफूर सदुप्योग कीजिए चुकि इस घड़ी को पलटकर आप फिर से समय अवश्य गिन सकते हैं परंतु अपना बीता हुआ समय आप वाबस नहीं लोटा पाएंगे मनुष्य के जीवन में संतान का बहुत महत्व है उस संतान के लिए वो कितने कश्ट सेहता है उसे बालता है पूस्ता है और यदि यही संतान संताप का कारण बन जाए तो क्या ये उसका दोश है अधिकतर ये दोश हमारे लालन पालन का होता है बच्पन में बालक के हट को मान कर हमें आनंद की अनुगुती अवश्य होती है परंतु धीरे धीरे अपने बालक के हट को मान कर उसके हट के दास हो जाते हैं एक हटी उत्तन और आसंसकारी संतान उस सूखे व्रिक्ष के समान होती है कि यदि जिसमें आग लग जाए तो वो सारे बन को भस्म कर डाला और स्मरन रहे जब उसमें अगनी लगती है तो सबसे पहले वो स्वयम के घर को ही भस्म करती है इसलिए जब आवशक्ता हो तो अपनी संतान के हट का विरोध करें उसे रोकें चुकि यदि समय रहते ऐसा ना किया गया तो भविश में इस समस्या के परिनाम कभीर हो सकते हैं प्रतिग्या बचन ये सब मनुष ने समाज को सही दिशा में रखने के लिए बनाये हैं वो मनुष ही क्या जिसके जीवन में नियम ना जिनका वो पालन ना करें परन्तु समय के साथ चलने के लिए नियमों को बदलना भी अवश्यक होता है चुकि ये आज का समय ही तो है जो बीच जाने के पस्चात इतिहास बन जाएगा यदि आवश्यक्ता पढ़ने पर नियम और प्रतिग्या भंग ना की जाए समय की मांग के अनुरू अपनी प्रतिक्रिया ना बदली जाए तो इतिहास हमें कभी शमा नहीं करेगा आवश्यक्ता पढ़ने पर आपकी तूड़ी हुई एक प्रतिग्या क्या एक बंधन कभी कभी पूरे माना वितिहास को बड़े विनाश से बचा सकता है इसलिए नियम प्रतिग्या बचन कुछ ने कुछ है तो केवल समय जिसके अनुरूप चलने वाला ही सफल हो सकता है कभी किसी पक्षी को घोसले की नीव बनाते देखा है अठक परिश्रम करके तिनका तिनका बिटोर कर वो पक्षी अपना घोसला बनाता है अपनी संतान के लिए एक सुरक्षित घर बनाता है और फिर कही से तीवर आंधी आती भारी वर्षा होती और उसका घोसला तिनका तिनका करके बिखर जाता है फिर वो पक्षी क्या करता है वो रोता नहीं ना ही विलाप करता है वो बिना विलंब करें फिर से अपना घोसला बनाना प्रारंब कर देता है और सफलता पाता है फिर हम क्यों छोटी छोटी आसफलता से भैवीत होकर परिश्रम करना छोड़ देते हैं एक बात सदास्मरन रखिये गए हर व्रिक्ष पुलाडी की एक मार से नीचे नहीं गिरता हर चट्टान घन के एक प्रहार से नहीं तूड़ते सबलता पाने के लिए अनावरत परिश्रम करना ही मात्र एक मार है स्विकारण सत्य का स्विकारण मनुष्य के लिए बहुत ही महत्वपूर जब तक मनुष्य सत्य को स्विकार नहीं करता उसे असत्य से लड़ने की शक्ति प्राप्त नहीं होता जब आप भोजन करते हैं तो क्या होता है आपका पेट स्विकारता है कि वो भर चुका है और आप भोजन करना बंद कर देते हैं जब आपको निद्रा आती है तो क्या होता है आपका मन स्विकारता है कि आपका शरीर ठक चुका है और उसे विश्राम की अवश्रता है उसी प्रकार जब आपको किसी व्यसन को रोकना हो तो आपको सुईकार ना पड़ता है कि बहुत हो चुका है चाहे वो लालच हो या मदिरापान उस व्यसन का त्यागना तभी प्रारंब होता है जब आप ये सुईकार कर लेते हैं कि आप उस व्यसन के बन्हुर। मुख से निकली आए है। आप देख रहे हैं, मैं क्या कर रहा हूं? मैं लौट पिगला रहा हूं. और ये लौट पिगलता है, इस चमड़ी की बनी धूनकी से निकली हवा से. तनिक सोचे, एक मुर्ध पशु की खाल से बनी धूनकी, इतने कठोर लोहे को भस्म कर सकती ठीक उसी प्रकार आप चाहे जितने भी शक्तिशाली क्यों न हो यदि आपने किसी निर्दोश, किसी निर्बल को सताया तो उसके मन से निकली हाय और उसका श्राफ आपके जीवन को भस्म कर सकता है स्वर्ण सज्जन पुरुष और परुपकारी मनुश्यों की गती एक समान होती है यदि स्वर्ण तूट जाये तो उसे गरम करो ताप दो पिगल कर वो फिर से जुड़ जाता है खीक उसी प्रकार मदभेद होने के पश्चात भी एक सज्जन पुरुष और महान पुरुष फिर से मित्र बन जाते परन्तु दुर्जन दुष्ट माटी से बने लोग उस पके होए मटके के समान होते हैं कि जिन में यदि एक बार दरार आ जाये तो वो स्वयम ही स्वयम का सर्वनाश कर लेते इसलिए मित्रता केवल सज्जनों से ही करें ताकि मदभेद नाव दुष्टों का समू अपना नाश स्वयम ही कर लेता है यदि कोईले की खान में जाओ तो चाहे जितनी भी सावधानी बढ़तो अपने वस्त्रों पर कालिक लग ही जाती है इसलिए दुष्ट मित्रों से सावधान सज्जन शत्रू प्रतेग परिस्थिती में श्रेश्ट है प्रतेग मनुष्य सफलता पाने के लिए कारे करता है कुछ सफल होते हैं, कुछ नहीं होते और जो सफल नहीं होते वो सदा अपनी आसफलता का कारण या तो अपनी परस्थितियों को बताते हैं या अपने सहयोगियों को दोशी ठहराते हैं परन्तु क्या वास्तविक्ता में ऐसा ही होता है क्या कोई परिस्थिती या कोई व्यक्ति किसी की आसफलता का कारण बन सकते हैं उत्तर हाँ भी है और ना भी कैसे? आप इस तितली को देख रहे हैं? आपने एक मक्खी को भी देखा हो प्रक्रती ने दोनों को समान गुण दिये रस पान करने का एक तितली फूलों पर जाकर उसका रस लेती और इस अवस्था में नए फूल खिलने की विवस्था भी करती और मक्खी घाओ पर बैढ़ती घाओ को सडाती है और रोग भी फैलाती यदि इसमें किसी बात का अंतर है तो केवल सोच का यदि आप उचित मार्क चुनेंगे तो आपको सफलता मिले आप में उच्सा बढ़ेगा और यदि आप अनुचित मार्क चुनेंगे तो आपको असफलता मिले निराशा मिले अब उचित मार्क चुनेंगे या अनुचित मार्क ये निर्णय तो आपको निर्फर करता है मनुष्य सदा भला बुरा खरा खोटा सत्य असत्य की बाते करता है सत्य को अच्छा मानता है और असत्य को बुरा परन्तु क्या आपने कभी ये सोचा है कि प्रतेख वस्तु प्रतेख भाव का एक महत्व होता है दोनों ही एक दूसरे के पूरक होते है यदि काला रंग नहीं होगा तो क्या श्वेत रंग की आभा का अनुभव होगा यदि असत्य नहीं होगा तो क्या सत्य के महत्ता का ज्यान होगा यदि बुरा नहीं होगा तो क्या भले पर आपको विश्वास होगा कुछ महत्वपूर्ण है तो दोनों के मध्य का संतुल है बुरी से बुरी वस्तुर्ट, समय या भाव कोई ना कोई स्वयम में शुब छिपाए रखती है कभी काले गरश्टे मेगों को देखा है उसके किनारे भी एक स्वर्णम आभा होती है उसी प्रकार यदि आपके जीवन में बुरा समय आए तो आपको अपने सच्चे मित्रों की पहचान हो जाती है तो बुरे समय में निराश ना हो उसमें भी कुछ शुब खोजने का प्रयास करेगा और धीरे धीरे सब कुछ आपके जीवन में स्वतह शुब हो जाएगा संसार में सबसे महत्वपून क्या है द्रिष्टी या द्रिष्टी कौन समझ या सोच समान्यता मनुष्य की द्रिष्टी और सोच में अधिकतर वो वस्तु वो घटनाएं वो भाव श्रेष्ट हैं जो हमें आनंद दे और जो हमें आनंद नहीं देते उन्हें हम दुखदाई मान लेते परन्तु द्रिष्टी कौन और सोच को यदि एक भिन कौन से देखें तो तो परिस्थितियां भिन सिद्ध हो सकती है जिस प्रकार भीशन गर्मी हमें सुहाती नहीं परन्तु वही गर्मी सागर और नदियों के जल को वाश्पित करती है और हमें मनोरम वर्षा का आनंद देती उसी प्रकार भीशन परिश्रम के पस्चाथ हमें सफलता मिलती प्रक्षा के पस्चाथ हमें हमारा लक्ष मिलता तो सदा स्मरन रखियेगा कि दुख और पीडा से भागे नहीं चुकि यही भविश्य में आने वाले सुख का मूल है जब भी आपने यात्रा की होगी तो अवश्य अपने मार्ग के आसपास कुछ रिक स्थान देखे होंगी कुछ खेट देखे होंगी कोई ना कोई भूमी का टुपड़ा अवश्य देखा होगा कुछ थान ऐसे होते हैं जहां पेड लगे होते हैं जहां माली बड़े प्रेम से उन्हें बोता है, उन्हें सीचता है, और कुछ थान ऐसे भी होते हैं जहां बिना माली के खरपतवार उग जाते हैं, कुछ अन्ने पौधे उग जाते हैं. माली द्वारा उगाय व्रिक्ष हमें ठंडी चाया देते हैं, हमें फल देते हैं, इंधन के लिए लकडिया देते हैं, और बिना परिश्रम के उबजित खरपतवार यदि कुछ करते हैं, तो ये कि वो भूमी को बंजर बनाते हैं. हमारा मन भी रिक्ष भूमी की भाती होता है, यदि अपने परिश्रम से उसमें सू विचारों के बीज डालोगे, तो फल दायक विचार उपजेंगे, और यदि उसे रिक्ष छोड़ दिया, तो खरपतवार की भाती, अनुप्योगी विचार आपके मन को अपना घर बना ल